दोस्तों, जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में बोला था कि एक वीडियो मैं लेके आऊँगा जिसमें कि bank strike की पूरी डिटेल्स है और ये एक दिन का bank strike नहीं है, ये एक बहुत ही लंबा प्रोग्राम है जो कि शायद फरवरी 2024 से भी आगे चलता रहे। और ये जो नोटिफिकेशन AIBEA की तरफ से आया है वो ठीक जो है 12 और 13 सितंबर को जो मीटिंग होने वाली थी उससे ठीक दो दिन पहले 11 सितंबर को ये सर्कुलर इनका आया था AIBEA का कि हम स्ट्राइक करने जा रहे हैं। तो दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर लीजिए जिससे आपको ऐसे नोटिफिकेशंस मिलते रहें। तो आगे हम बात करते हैं कि इस स्ट्राइक में क्या-क्या होने वाला है और एक अनोखे तरह का स्ट्राइक है जो डिफरेंट है बिल्कुल, अभी तक आपने कभी इस स्ट्राइक के बारे में ऐसा नहीं सुना होगा। तो देखते हैं इसमें क्या-क्या स्ट्राइक है। जो AIBEA का जो सेंट्रल कमेटी मीटिंग हुई है गुवाहाटी में 10 और 11 सितंबर 2023 को, जो कि हमारा जो IBA के साथ मीटिंग था उसके ठीक पहले, और इन्होंने दो चीज़ें डिमांड की हैं इसमें, जो इनकी मेजर चीज़ें हैं उन्होंने लिखा हुआ कि adequate recruitments in bank and stop outsourcing jobs. तो ये जो है कि बहुत ही अच्छी डिमांड जो है bank union ने रखी हुई है, क्योंकि हमारे पास बैंक स्टाफ नहीं होने के कारण जो कमी है स्टाफ्स की, सर्विस उतनी अच्छी नहीं हो पा रही है, जिसकी वजह से बहुत कंप्लेन भी हो रहे हैं और बैंक एम्प्लॉयज़ के लिए खिलाफ कंप्लेन भी आ रही हैं। तो एक आदमी जो है दो तीन चार लोगों का काम कर रहा है, उसे सर्विस अफेक्ट हो रही है और बहुत अच्छी सर्विस नहीं दे पा रहे हैं। तो एक बहुत ही अच्छा ये मुद्दा है कि सफिशिएंट स्टाफ दिया जाए नेशनलाइज बैंकों में। दूसरा जो उन्होंने स्टाफ आउटसोर्सिंग जॉब का लिखा हुआ है, ये भी एक बहुत ही अच्छा मुद्दा है कि आउटसोर्सिंग नहीं करना चाहिए। जो सेंसिटिव आपके जॉब्स हैं वहाँ पे आउटसोर्सिंग नहीं होना चाहिए, क्योंकि आउटसोर्सिंग होने की वजह से वहाँ पे बहुत सारे जो सेंसिटिव इंफॉर्मेशंस होते हैं, सेंसिटिव चीज़ें होती हैं, वो जो है कि आपका ब्रीच हो सकता है। तो ये भी दूसरा मुद्दा भी बहुत अच्छा है। और जो भी एटलीस्ट हमारे पास आउटसोर्सिंग उनको आप परमानेंट कर दीजिए। अगर आप जॉब्स के बारे में अगर सोच रहे हैं तो आप उनको परमानेंट ही कर दीजिए, वो ज़्यादा अच्छा है और ईमानदारी और ज़्यादा अच्छे से काम करेंगे, क्योंकि उनको एक डर होगा कि हमारी नौकरी चली जाएगी। और आउटसोर्सिंग टेम्प्रोरी या एडहॉक और इन सब पे रखने से क्या है कि एक वो डर नहीं होता है जो एक परमानेंट एम्प्लॉय के अंदर होता है। तो देखते हैं दोस्तों इन्होंने क्या-क्या और कैसे-कैसे फर्दर स्ट्राइक का प्रोग्राम बनाया हुआ है। ये वीडियो बैंकर्स और पब्लिक दोनों के लिए है, तो आप दोनों लोग इसको देखिए क्या-क्या और कब-कब स्ट्राइक होने वाला है। तो ये सर्कुलर आप यहाँ भी देख सकते हैं, जैसा इन्होंने लिखा हुआ है कि सबसे पहले कि सेंट्रल कमेटी मीटिंग हुई है गुवाहाटी में सितंबर 10-11 को, और उन्होंने डिमांड किया है adequate recruitments in banks, stop outsourcing jobs. और इन्होंने उसके बाद लिखा कि एजिटेशन प्रोग्राम क्या है, वो पूरा फॉलोअप इन्होंने पूरा डिटेल दिया हुआ है। सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी और फर्दर प्रोग्राम्स इन फरवरी। तो सितंबर में सबसे पहले इन्होंने क्या दिया हुआ है कि 11 सितंबर को इन्होंने बोला है कि रेजोल्यूशन आएगा सेंट्रल कमेटी मीटिंग में, जो कि इनका 10 और 11 को मीटिंग था, तो इन्होंने रेजोल्यूशन लाया है और ये पूरा डिटेल दिया है। 13 से जो 30 सितंबर ये लोग करेंगे वो एक्सप्लेन करेंगे कि एजिटेशन क्यों हो रहा है, क्या ज़रूरत है इसकी। उसके बाद 27 सितंबर को जो है वो प्रेस रिलीज करेंगे AIBEA का एंड स्टेट फेडरेशन का। उसके बाद जो 28 सितंबर को ये लोग क्या है कि लेटर देंगे, सारे यूनियन वाले सारे बैंक्स को एक लेटर देंगे। फिर 29 सितंबर को क्या है कि letters to bank by AIBEA, फिर AIBEA जो है वो लेटर सारे बैंक्स को देगा। इसके बाद 30 सितंबर को लीफलेट कैंपेन होगा और डिमांड का जो इनका डिमांड है वो 30 सितंबर को लीफलेट देंगे कि उसमें क्या-क्या इनके डिमांड्स है और क्या-क्या चीज़ें होनी चाहिए। फिर सितंबर ख़त्म होने के बाद अक्टूबर में इनके क्या-क्या प्रोग्राम्स है वो भी देखते हैं। अक्टूबर में जो पहली अक्टूबर को इनका डिमांड है, एक बहुत ही अच्छा डिमांड है, जिससे कि हमारा वर्क लाइफ बैलेंस जो है एक बैलेंस नहीं हो पा रहा है और बहुत ही अनबैलेंस चल रहा है वर्क लाइफ बैलेंस एक बैंकर्स का। उन्होंने रखा हुआ है कि strict adherence to working hours, मतलब कि जो वर्किंग आवर्स हैं उसमें स्ट्रिक्टली फॉलो हो, क्योंकि हमारा कोई वर्किंग आवर्स नहीं है। नौ साढ़े नौ बजे जाने के बाद आने का कोई टाइम नहीं है जब तक काम ना ख़त्म हो जाए। पूरा काम ख़त्म करना पड़ता है और काम कभी ख़त्म नहीं होता है, तो पूरा हमें बहुत देर तक बैठना पड़ता है और फैमिली को भी नहीं देख पाते। तो इन्होंने लिखा हुआ है कि employee not to work beyond the stipulated working hours, क्योंकि आपने देखा है कि बहुत सारे डिपार्टमेंट में है कि एक वर्किंग आवर फिक्स है, वहीं तक तो एम्प्लॉयज़ काम करते हैं, पर बैंक में ऐसा कुछ भी नहीं है। बहुत देर तक काम करना पड़ता है, बैठना पड़ता है हम लोग को काम करते हुए। तो उसके बाद एक अक्टूबर को ये अपने पोस्टर के माध्यम से इसको बताएंगे कि हमें जो है वर्किंग आवर को स्टिपुलेटेड जो वर्किंग आवर्स है उसको स्ट्रिक्टली एडहर किया जाए। तो एक बहुत ही अच्छा ये पॉइंट है। और poster, e poster campaign, Twitter campaign जो होगा एवरी संडे और हॉलीडे को ट्विटर कैंपेन इस पे चलाया जाएगा। और 13 को जो है बैज वेयरिंग होगा, बैज वेयरिंग करेंगे और protest करेंगे। 26 अक्टूबर को जो है mass memorandum by branch members to MD of the respective banks, जो एक मास मेमोरेंडम दिया जाएगा सारे बैंक के एमडीज को कि ये हमारी प्रॉब्लम्स हैं। उसके बाद 31 अक्टूबर को जो है मास मेमोरेंडम दिया जाएगा फाइनेंस मिनिस्टर, लेबर मिनिस्टर और चीफ लेबर कमिश्नर को। इनको भी एक मास मेमोरेंडम सारे लोग देंगे कि ऐसा ऐसा सिचुएशन है और इसमें इम्प्रूवमेंट लाया जाए जिससे customer service अच्छी हो सके और कस्टमर्स को एक अच्छा सर्विस मिले और उनका सारा काम टाइमली हो सके। उसके बाद देखते हैं नवंबर में इनका क्या-क्या प्रोग्राम है। तो नवंबर में इनका जो प्रोग्राम है वो नवंबर के लास्ट वीक में है, जिसमें कि वो स्टेट और डिस्ट्रिक्ट लेवल पे जो है धरना करेंगे, रिले धरना करेंगे।
और इसमें जो और सबसे बड़ी बात है, नवंबर में जो है वो मैसिव रैली निकालेंगे दिल्ली में और parliament के सामने ये धरना प्रदर्शन करेंगे, जिसमें कि कम से कम पंद्रह हज़ार मेंबर्स होंगे बैंक एम्प्लॉयज़ इनके aibea के, जो पंद्रह हज़ार मेंबर हैं वो दिल्ली में एक demonstration धरना देंगे parliament के बाहर कि इनकी मांगें मानी जाएं। दोस्तों, इसमें मैं एक बात क्लियर कर देना चाहता हूं, जो सितंबर से प्रोग्राम स्टार्ट होगा और नवंबर के लास्ट वीक तक चलेगा, इसमें कोई भी स्ट्राइक नहीं होने वाला है। इसमें केवल protest होगा मास मेमोरेंडम के थ्रू, ट्विटर के थ्रू, ऑनलाइन होगा और इसमें जो आपके पोस्टर्स, बैज वेयरिंग हो, केवल यही होगा। किसी भी दिन बैंक बंद नहीं रहेगा, बैंक चलते रहेंगे, उसके साथ साथ ये सारे काम होते रहेंगे। जो अब आपका स्ट्राइक वाला पार्ट आता है वो आपका दिसंबर से स्टार्ट हो रहा है और ये डिफरेंट है, इस बार पहली बार हमें देखने को मिल रहा है अभी तक, शायद और पहले बहुत हुआ करता हो, लेकिन ये फर्स्ट टाइम मैं देख रहा हूँ कि इस तरह का स्ट्राइक bank union कर रही है। तो जो पहला आपका स्ट्राइक स्टार्ट हो रहा है वो चार दिसंबर से स्टार्ट हो रहा है और उसमें क्या हो रहा है कि सबसे पहले जो कि है कुछ बैंकों के द्वारा स्ट्राइक किया जाएगा, न कि पूरे बैंक एक साथ स्ट्राइक करेंगे। इसमें क्या है कि कुछ बैंक्स मिल के स्ट्राइक करेंगे और अलग-अलग दिन करेंगे। उन्होंने पूल बनाया हुआ है कि दो तीन बैंक एक दिन स्ट्राइक करेगा, दो तीन दिन बैंक अगले दिन स्ट्राइक करेगा। तो अब इसका क्या इफेक्ट पड़ेगा, अगर इसका कुछ इफेक्ट होता है, क्योंकि कुछ बैंक खुले रहेंगे कुछ बंद रहेंगे, तो क्या इफेक्ट होता है, क्योंकि एक कस्टमर के कई बैंक में खाते हैं तो कुछ इफेक्ट पड़ता है कि नहीं। वैसे भी ऑनलाइन एटीएम और सब इंटरनेट बैंकिंग हो चुका है, सब कुछ ऑनलाइन प्रोसेस पे जा रहा है बैंक, तो इस स्ट्राइक का कितना असर पड़ेगा ये देखना है। तो देखते हैं कि 4 दिसंबर से 11 दिसंबर जो स्ट्राइक होंगे उसमें पर्टिकुलर कौन-कौन से दिन कौन-कौन सा bank strike करेगा। आप यहाँ ऊपर सर्कुलर में भी देख सकते हैं और अपने बैंक का नाम और किस दिन स्ट्राइक है वो भी आप देख सकते हैं। तो सबसे पहले जो 4 दिसंबर को स्ट्राइक है वो पंजाब नेशनल बैंक सबसे पहला बैंक है, दूसरा पंजाब एंड सिंध है और तीसरा sbi है। 4 दिसंबर को ये तीन bank strike पे रहेंगे। फिर 5 दिसंबर को बैंक ऑफ बड़ौदा और बैंक ऑफ इंडिया स्ट्राइक पे रहेगा। फिर 6 दिसंबर को केनरा और सेंट्रल bank strike पे रहेगा। फिर 7 दिसंबर को indian bank और यूको bank strike पे रहेगा। 8 दिसंबर को यूनियन बैंक ऑफ इंडिया और बैंक ऑफ महाराष्ट्र स्ट्राइक पे रहेगा। फिर एक जो सबसे इंटरेस्टिंग पार्ट इस बार आई है जो अभी तक सुनने को नहीं मिली है, 11 दिसंबर को ये बोल रहे हैं कि all India private bank strike रहेगा। ये शायद मुझे लग रहा है कि फर्स्ट टाइम होगा कि प्राइवेट बैंक के एम्प्लॉय स्ट्राइक पे रहेंगे और सारे प्राइवेट बैंक के एम्प्लॉय स्ट्राइक पे रहेंगे। तो ये फर्स्ट टाइम देखना है कि क्या ये पॉसिबल हो पाता है या नहीं हो पाता है कि सारे प्राइवेट बैंक के एम्प्लॉय स्ट्राइक पे रहते हैं कि नहीं, क्योंकि मुझे लगता है कि अभी तक प्राइवेट बैंक कभी स्ट्राइक में पार्टिसिपेट नहीं किया है। फिर जनवरी का प्रोग्राम देखते हैं जो कि 2 जनवरी से लेकर 18 जनवरी तक का इनका प्रोग्राम है। फिर जनवरी का प्रोग्राम देखते हैं जो कि इनका 2 जनवरी से 18 जनवरी का प्रोग्राम है। तो इसमें क्या है कि ये भी एकदम डिफरेंट इस बार स्ट्राइक है। इसमें जनवरी में इसमें स्टेट लेवल पे स्ट्राइक होगा, एक साथ ऑल इंडिया सारे bank strike नहीं करेंगे।
बल्कि उस स्टेट में जितने बैंक्स हैं वो स्ट्राइक पे रहेंगे। तो हर दिन अलग अलग स्टेट स्ट्राइक करेगा। इसका भी इफेक्ट देखना पड़ेगा कि ये फर्स्ट टाइम इस तरह से हो रहा है तो किस तरह से स्ट्राइक इसमें है और किस तरह से इसका इफेक्ट होगा पब्लिक पे या एम्प्लॉयज़ पे या इनकी मांगों पे क्या असर पड़ता है, ये भी देखते हैं। तो सबसे पहले जो सेकेंड जनवरी को स्ट्राइक हो रहा है वो कौन कौन से स्टेट हैं देख लेते हैं। इसमें आपका तमिलनाडु, केरला, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, कर्नाटका, पुडुचेरी, अंडमान एंड निकोबार और लक्षद्वीप, ये जो इतने स्टेट हैं आपके स्ट्राइक पे रहेंगे। थर्ड जनवरी को आपको गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, दादर, दमन एंड जो दीव है, ये जो है सारे बैंक इस स्टेट में स्ट्राइक पे रहेंगे। फोर्थ जनवरी को आपका राजस्थान, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, ये आपके सारे बैंक वहाँ पे स्ट्राइक पर रहेंगे उस दिन इस स्टेट में। पाँच जनवरी को दिल्ली, पंजाब, हरियाणा, जम्मू कश्मीर, लद्दाख, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, ये स्टेट स्ट्राइक पे रहेंगे। फिर छः जनवरी को जो है आपका वेस्ट बंगाल, उड़ीसा, बिहार, झारखंड, असम, त्रिपुरा, मेघालय, मणिपुर, नागालैंड, मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम। तो एक तरह से ये नीचे साउथ से स्टार्ट होगा स्ट्राइक और ऊपर ईस्ट तक जाएगा। तो ये डिफरेंट तरह का स्ट्राइक है। फिर सात और अट्ठारह को जनवरी को उन्होंने demonstration की बात बोली है, किस तरह से demonstration होगा ये भी देखना है। और 19 और 20 जनवरी को जो है दो दिन की ऑल इंडिया स्ट्राइक होगी, मतलब सारे बैंक सारे स्टेट में एक साथ दो दिन कंटिन्यूअस स्ट्राइक पे रहेंगे। तो ये अगर ये तो इफेक्टिव है, ये स्ट्राइक तो हम पहले भी देख चुके हैं, लेकिन ऊपर के जो स्ट्राइक्स हैं कि बैंक द्वारा अलग अलग किया जाए और स्टेट में अलग अलग किया जाए, ये एकदम डिफरेंट स्ट्राइक है। इसको भी इस बार देखना है कि क्या होता है इसमें। इसके बाद फरवरी में इन्होंने फर्दर प्रोग्राम्स क्या होंगे कि आगे वो क्या और बनाते हैं प्रोग्राम, किस तरह से करना है। स्ट्राइक उनकी डिमांड जब तक पूरी नहीं होती है तब तक ये स्ट्राइक आगे फर्दर ये अपना फिर से सर्कुलर निकालेंगे और देखना है कि उस सर्कुलर में क्या आता है और किस तरह से शायद कोई नए तरह के और स्ट्राइक देखने को मिल सकती है। तो फ्रेंड्स, पब्लिक जो है उसको बहुत इफेक्ट देखते हैं, पड़ता है कि नहीं। अगर आपको एटीएम आपके पास है, इंटरनेट बैंकिंग है, अगर नहीं है तो आप ले लीजिए इंटरनेट बैंकिंग और एटीएम ले लीजिए, मोबाइल बैंकिंग ले लीजिए, आपका सारा काम तो उससे हो जाएगा। बैंक एम्प्लॉयज़ को तो क्या फ़र्क पड़ेगा वो इस वीडियो में बताने की ज़रूरत नहीं है, बैंक एम्प्लॉयज़ अच्छे से समझते हैं। और प्लस इसके साथ ही क्या अगर ये डिमांड पूरी होती है कि नहीं, क्योंकि ये डिमांड पूरी होनी चाहिए, सफिशिएंट स्टाफ मिलना चाहिए और एक हमारा जो outsourcing है इसको बंद करना चाहिए, परमानेंट एम्प्लॉय देना चाहिए ताकि वो रिस्पॉन्सिबल रहे। तो दोस्तों इस चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।